Hello and welcome to the ExtraClass English. आज हम करने वाले हैं आपकी poem the laburnum top by Ted Hughes. Laburnum एक ऐसा ट्री होता है जिसकी जो लीव्स हैं या सीड्स हैं वो होते हैं पॉइजनस। तो जो बर्ड्स हैं उस पे अपना नेस्ट बनाती हैं ताकि उनके जो नेस्ट है, ताकि उनके जो एग्स हैं वो सेफ रहे और कोई भी जो जानवर है या बर्ड है वैसे इस ट्री के आसपास नहीं रहता। तो ये जो ट्री है बहुत हमेशा शांत रहता है। लेकिन यहाँ पे डिस्क्राइब करी गई है इसकी रिलेशनशिप एक गोल्डफिंच बर्ड के साथ कि कैसे इस बर्ड का जो नेस्ट है इसकी एक ब्रांच पे है और जैसे ही वो आती है ये ट्री एकदम लाइवन अप हो जाता है, यानी कि ऐसा लगता है इसमें जान आ गई है। तो ये जो रिलेशनशिप है इस बर्ड की और इस ट्री की, ये हम यहाँ पे देखेंगे। Let's start the poem. तो poem शुरू होती है, the laburnum top is silent, quite still. In the afternoon yellow September sunlight, a few leaves yellowing, all its seeds fallen. यानी कि ये जो ट्री है, ये इसकी जो लीव्स है वो येलो है, जैसे मैंने आपको बताया था, और यहाँ पे बोला है कि ये जो ट्री है वो बहुत स्टिल है, यानी कि बहुत शांत खड़ा है, ऐसा लग रहा है it doesn't have any life. And क्या कहते हैं कि यहाँ पे आफ्टरनून में, सितंबर आफ्टरनून की बात हो रही है कि किस तरीके से, क्योंकि जो पतझड़ का मौसम होता है जब, तो क्या होता है कि जो लीव्स हैं वो नीचे गिर जाती हैं। तो सिमिलरली इसके जो सीड्स हैं छोटे-छोटे वो जो है वो नीचे गिर गए हैं और इसकी जो लीव्स हैं वो भी थोड़ी-थोड़ी नीचे गिर गई हैं। नेक्स्ट स्टैंजा में कहते हैं till the goldfinch comes with a twitching chirrup, यानी कि ये सिर्फ तब तक ही शांत है जब तक आती है एक गोल्डफिंच। गोल्डफिंच एक बर्ड है और वो ट्विचिंग चिरप यानी कि उसकी जो बॉडी की मूवमेंट है उसको यहाँ पे डिस्क्राइब करा गया कि किस तरीके से वो ट्विच करती है और वो बोलती है। नेक्स्ट क्या कहते हैं, a suddenness, a startlement at a branch end. जैसे यहाँ पे बताया है कि ये पेड़ जो था ये काफ़ी ज़्यादा शांत था, तो जैसे ही ये बर्ड आई एकदम सडन मोमेंट हुई इसमें, एज इफ ये कोई इंसान हो और किसी के आने से एकदम से, अ, हैरान हो गया हो, स्टार्टल हो गया हो, है ना, अलर्ट हो गया हो। तो वैसे ही यहाँ पे बता रहे हैं कि जैसे ये बर्ड आती है एक सडननेस, एक स्टार्टलमेंट जो है वो देखने को मिली एक ब्रांच एंड पे। अब इसी ब्रांच पे इस गोल्डफिंच का क्या होगा, नेस्ट होगा। तो क्या कहते हैं next, then sleek as a lizard and alert and abrupt, यानी कि ये जो बर्ड है एकदम लिजर्ड की तरह, जैसे लिजर्ड बहुत स्मूथली धीरे धीरे कब हमारे रूम में आ जाती है हमें पता नहीं चलता और जब हम एकदम से उसको देखते हैं तो हम डर जाते हैं। तो सिमिलरली ये बर्ड जो है इसकी मोमेंट को भी लिजर्ड की मोमेंट के साथ कंपेयर किया गया है कि किस तरीके से एकदम अलर्ट भी है ये और बहुत स्मूथली और एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा एब्रप्ट, मतलब कोई सोच नहीं सकता था एकदम से ऐसे आती है। Then She enters the thickness and a machine starts up. She enters the thickness यानी कि ये जो ब्रांच है मे बी इस पर्टिकुलर जगह पे जो लीव्स है वो बहुत सारी होंगी तो वो काफ़ी थिक लग रही होगी। एंड यहाँ पे machine starts up. Machine starts up का मतलब ये है कि यहाँ पे जो इसका नेस्ट है उसमें बच्चे होंगे और जैसे ही वो अपनी मदर को आते हुए देखते हैं वैसे वो बोलना शुरू कर देते हैं। तो जैसे ही हम कार स्टार्ट करते हैं और जो कार की आवाज़ है वो एकदम से आने लग जाती है, वैसे ही जैसे ये बर्ड आती है तो इसके जो बच्चे हैं वो एकदम से बोलना शुरू करते हैं। तो जो इसकी फैमिली है बर्ड की उसको बताया गया है या डिस्क्राइब किया गया है या आप कह सकते हैं कंपेयर किया गया है एक मशीन से। Then of chitterings and a tremor of wings and trillings. And कैसी आवाज़ आ रही है जैसे ये मशीन स्टार्ट हुई है, जैसे ये बच्चे जो बोलने शुरू करें चिटरिंग्स, यानी कि आपने सुना होगा जब भी बर्ड अपने बच्चों को फीड करती है तो वो आवाज़ निकालते हैं, है ना। एंड उसी तरीके से वो एक दूसरे से, अ, लड़ते हैं खाना लेने के लिए। तो वो सारी मोमेंट्स जो है वो यहाँ पे देखने को मिलती हैं और वैसी आवाज़ें जो हैं वो आती हैं। Next, the whole tree trembles and thrills. अब इस ट्री के लिए जो कि हमेशा शांत रहता है क्योंकि इसके आसपास कोई जानवर नहीं आता, कोई बर्ड नहीं आता, बिकॉज इसके लीव्स पॉइजनस है, सिर्फ और सिर्फ अपना नेस्ट बनाने के लिए ही आते हैं। अब इसके लिए ये एक बहुत ही अलग सा एक्सपीरियंस है बिकॉज जैसे ही ये बर्ड आती है इट लाइवन्स अप, एकदम थ्रिलिंग एक्सपीरियंस हो जाता है। तो यहाँ पे ये जो ट्री है अगर हम इसको एज अ पर्सन समझें तो हम इसको शायद कंपेयर कर सकते हैं कि उसको कैसा लगता होगा कि एकदम शांत है एंड एकदम से जब कोई आता है तो वो एक थ्रिल जो है इट एक्सपीरियंसेस। नेक्स्ट क्या कहते हैं, it is the engine of her family. It is the engine of her family का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, ये जो बर्ड है उसको कंपेयर किया गया है, गोल्डफिंच को कंपेयर किया गया है इंजन से। अब बिना इंजन के कोई भी मशीन या कोई भी जो कार है वो नहीं चल सकती। तो इस फैमिली का इंजन कौन है, जो मदर है वो। क्यों? बिकॉज वो ही खाना लाती है, वो ही बच्चों को फीड करती है, इसीलिए it is compare to an engine. तो यहाँ पे आपको जो वर्ड्स यूज किए गए हैं, जैसे मशीन यूज किया गया है, इंजन यूज किया गया है, इन वर्ड्स को अच्छे से ध्यान में रखना है बिकॉज ये कंपैरिजन ड्रॉ करने के लिए आगे आएगा। तो नेक्स्ट क्या कहते हैं, she stokes it full then flirts out to a branch end. यानी कि वो अपने बच्चों को जो खाना है वो खिला देती है, पेट भर के उसके जो बच्चे हैं वो खाना खा लेते हैं। स्टोक्स इट फुल मतलब कि एक तरीके से फीड करना। स्टोक भी अगेन एक ऐसा वर्ड है जो मैकेनिकल लैंग्वेज जो है उसमें यूज होता है। तो सिमिलरली वो जो खाना है वो ऐड कर रही है एक तरीके से, जो खाना है वो इस मशीन में, इन बच्चों में जो है उनको दे रही है। तो इस तरीके से यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। एंड देन वो कहती है जब उसका ये काम खत्म हो जाता है, जब वो उनको फीड कर देती है तो बहुत ही आराम से, बहुत ही प्यारे तरीके से वो अपनी जो विंग्स हैं उन्हें खोलती है और वो उड़ने की कोशिश करती है।
नेक्स्ट क्या कहते हैं? Showing her bar face identity mask, यानी कि जिस तरीके से वो वहाँ पे है, क्योंकि एक तरीके से वहाँ पे वो कैमोफ्लेज हो रही है। अब ये जो गोल्डफिंच है इसका भी कलर, अ, येलोइश होता है और ये जो लीव्स हैं इसका भी कलर जो है वो येलोइश होता है, तो एक तरीके से ये कैमोफ्लेज हो रही है उसके साथ। तो इस तरीके से जब उसकी शक्ल दिखती है तो दिखती है उसकी आइडेंटिटी क्या है कि वो किस तरीके से दिखती है। अदरवाइज जब उसका घोंसला होता है और जब वो बैठी होती है अपने नेस्ट में तो ऐसा पता ही नहीं चलता कि यहाँ पे कोई बर्ड है। क्यों? क्योंकि उसका कलर जो है वो मिलता है उसकी लीफ से। नेक्स्ट क्या कहते हैं लास्ट स्टैंजा में, then with airy delicate whistle chirrup whisperings she launches away towards the infinite and the laburnum subsides to empty. यानी कि किस तरीके से जब वो आई इतना शोर हुआ और उसके बाद फाइनली बहुत डेलिकेट तरीके से, बहुत प्यारे तरीके से और एक थोड़ी सी आवाज़, ऑब्वियसली जब, अ, बर्ड जो है वो उड़ती है, when it takes a flight, तो क्या होता है उसके, अ, विंग्स जो है उसके फ्लैपिंग की आवाज़ आती है, वो बोलती भी है, है ना। तो इस तरीके से ये जो आवाज़ आती है और जैसे ही वो वहाँ से उड़ जाती है, she launches away towards the infinite. Launches यहाँ पे अगेन मैंने आपको बोला कि एक तरीके की मैकेनिकल लैंग्वेज जो है वो यहाँ पे यूज़ करी गई है। जैसे हमने पढ़ा कि मशीन, स्ट्रोक्स, इंजन और अगेन लॉन्चेस, तो इस तरीके से वो जाती है टुवर्ड्स द इन्फिनाइट। इन्फिनाइट यानी कि स्काई, बिकॉज हमें पता है कि स्काई बहुत बड़ा है, इट इज इन्फिनाइट, है ना, इसीलिए। देन वो कहते हैं and the laburnum subsides to empty. And जैसे ही वो वहाँ से चली जाती है, ये जो लेबर्नम ट्री है ये वैसे ही शांत हो जाता है, बिल्कुल जैसे साइलेंट था, स्टिल था, वैसा का वैसा हो जाता है। सो, यहाँ हमें देखने को मिलता है कि कैसे ये जो ट्री है इसका रिलेशनशिप है इस बर्ड के साथ, कि किस तरीके से ये बर्ड आती है, it gives life to this tree. किस तरीके से इसके आने से, um, इट फील्स स्टार्टल्ड, उसको ऐसा लगता है कि कोई मोमेंट हुई, एक थ्रिल हुआ, एंड जैसे वो चली जाती है बर्ड वैसे ही क्या होता है, वो फिर से शांत हो जाता है and there is no moment. And यहाँ पे ये जो poem है वो खत्म हो जाती है। तो ये तो थी इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन। अब हम देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या लिटरेरी डिवाइसेस यूज किए गए हैं। Let's have a look. तो अगर हम poetic devices की बात करें तो ये सारे poetic devices use किए गए हैं। सबसे पहला है एलिट्रेशन। तो देखते हैं हम कैसे वो कहते हैं tree tremble, September sunlight, S S A A. तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो आप लिख सकते हो। नेक्स्ट आता है आपका पर्सोनिफिकेशन, एंड इसमें जो पोएट है उन्होंने ट्री को पर्सोनिफाई किया है। कैसे? क्योंकि उन्होंने ट्री को ह्यूमन जो आप कह सकते हैं क्वालिटीज है वो दी है। जैसे मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से ट्री जो है इट ट्रेम्बल्स, उसको जो थ्रिल है वो फील होता है। तो वो सारी चीज़ें कैसे किसको फील होती हैं? एक ह्यूमन बीइंग को, और यहाँ पे वो किसको फील हो रही है? एक इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को।
नेक्स्ट है यहाँ पे सिमिली, तो हम देखते हैं कि पोएट कंपेयर करते हैं कि जो बर्ड है इसकी जो मोमेंट है उसको एक लिजर्ड की मोमेंट की तरह, तो sleek as a lizard. And last है आपका मेटाफर, तो हम देखते हैं यहाँ पे पोएट कहते हैं कि ये जो बर्ड है वो है the engine of the family. तो किस तरीके से जैसे एक कार का या एक मशीन का जो इंजन है वो बहुत ही ज़्यादा जो क्रूशियल पार्ट होता है उस पूरी की पूरी मशीन का, उसी तरीके से ये जो बर्ड है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जैसे इंजन के बिना कोई भी मशीन नहीं चलती, कोई भी कार नहीं चलती, वैसे ही इस बर्ड के बिना भी इसके जो बच्चे हैं दे कैन नॉट सर्वाइव, उन्हें खाना कौन देगा, दे कैन नॉट लिव। तो ये सारे poetic devices यूज किए गए हैं आपकी poem the laburnum top में। तो ये तो थी आपकी poem the laburnum top की summary. हमने देखी इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन, साथ साथ हम इसके जो वर्ड मीनिंग्स थे वो भी कवर करते गए एंड देखे हमने इसके बाद इसके literary devices. That's all for this video. Now until the next video, keep practicing, keep learning.